Here students, now see the next question, this is the question number two, write the number name for the given numeral, आपने बेटे number name लिखना है, अब जहां पर भी बात आती है number name की, यानि आपने उस number को word की form में लिखना है, spelling लिखने है, clear, जैसे ही number name लिखा हो, आपके mind में बात आ जानी चाहिए, कि मुझे अब इसके क्या लिखने है, spelling लिखने है, किसके number क जो आपको number given है, clear, तो अब spelling आप तभी लिख पाओगे, जब आप उपर place दोगे, तो starting का जो आपका work रहेगा, हमेशा वो यही रहेगा, कि आपने इसको उपर क्या देना है, place देना है, clear, तो एक हम question करते हैं, for example, I am taking this example part D, ठीक है, तो part D मैं करके दिखा रही हूं, देख 8, 1, बिटे हमें पता है कि हमें क्या करना है, place देनी है, ठीक है, उपर place देनी है, तो बीच में क्या करेंगे, थोड़ा सा space भी देंगे, खुला खुला लिखेंगे, so dad की उपर वो गंदा ना लगे, खुला खुला वो हमें अराम से दिख जाए, अगर उपर आप tight 100,000, 10,000 and this is lakh, clear, lakh है, last place इसकी क्या है, lakh, तो जब last place lakh है, तो हम इसको जब read करेंगे, तो क्या करेंगे, 5 lakh, क्योंकि lakh place पे कौनसे डिजिट है, 5 है, so we will write here 5, lakh, उसके बाद 10,000 और 1000, इसको एक अठा read करना है, so this become 21, इसको counting की तरह read करेंगे, 21,000, 21,000, बिटे, spelling का ध्यान देना है, ठीक है, spelling गलत नहीं लिखने आपने, 300, 3, 100, 81, जो last के two digits होती है, मैं हमेशा कहती हूँ कि उसको as a counting की तरह read करेंगे, 81, again I repeat, 5, lakh, 5, lakh, 21,000, 21,000, 300, 300, 81, 81, clear? likewise आपके बिटे सारे parts हो जाएंगे, एक part हम और ले लेते हैं, h part, 6, 2, 5, 0, 0, 0, so I will write here once, tens, hundred, thousand, ten thousand, और lakh, 10,000 के लिए बिटे, t.th लगाएंगे, thousand के लिए only th, clear? now we will read it, 6, lakh, ठीक है, ऐसी read करेंगे न, 6, lakh, यहीं से आपने start करना है, left से read करना, start करना है, place आप right से दोगे, read आपने left से करना है, so 6, lakh, 25, 25, thousand, उसके बाद देखो पिटे, hundred वाली place missing है, 0, tens place भी 0, और ones place भी 0, तो यह आपका number यहीं finish हो गया, आगे हमें कुछ भी नहीं लिखना, क्योंकि जो 0 है, उसको हम क्या लिखेंगे, ठीक है, तो उसको आपने as it is, यहीं पर leave कर देना है, 6, lakh, 25,000, बस, that's it, clear students, so now, see the question number 3, write the numeral for the given number name, आपने numeral लिखना है, जो number name है, यानि कि जो spelling लिखे हुए हैं, इसको आप convert करेंगे, किसमे, number में आप इसको convert करेंगे, तो आपको read करना तो आता ही है, हाँ न, read करना अगर आपको आता है, तो आप इसको number की form में change कर सकते हो, तो यहां पर मैं इसका B part बता रही हूँ, 19,000, so सबसे पहले मैं लिखूँँगी 19,000, 300, मुझे पते 1000 के बाद 100 place है, ठीक है, तो इसका मतलब immediately 3 आ जाएगा, फिर आ रहा है 14, ठीक है, 1, 4, 14, clear, 1000 के बाद 100 place, और 100 place के बाद जो भी number होता है, उसको as a counting हम read करते हैं, 1, 4, 14 है, तो फिर आपका 3 के बाद immediately 1, 4 आ जाएगा, तो 19, 3, 1, 4, this will be the number, clear, likewise in the C part, 5 lakh है, 5, ठीक है, लैक, अब लैक में कितनी 0 आएगी, जो भी आगे वाली places हैं, वो सब खाली हो जाएगी, लैक से पहले क्या आता है, 10,000, उससे पहले 1000, उससे पहले 100, उससे पहले 10s और उससे पहले 1s, बस आप places count कर लो, जितनी places लैक के बाद हैं, उतनी 0s आ जाएगी, प्लियर स्टूडेंट्स, जितनी places लैक के बाद आ रही हैं, लैक से पहले आ रही हैं, आप उतनी places को count कर लो, जैसे कि 10,000, 1000, 100, 10s और 1s, 5 होगी, तो 5 0s आ जाएगी, प्लियर स्टूडेंट्स, नाउ सी दे नेक्स्ट वन, H पार्ट देखे, 8,000, तो मैं यहां लिखूंगी 8, 14,000, 1, 4, 14, मुझे पता लैक के बाद आपका 1000 ही आना है, ठीक है, 14,000, 3, अब यहां तो 100 आना चाहिए 1000 के बाद, तो 100 तो नहीं है, तो उसको 0 लगाएंगे, और यह उनली 3 है, तो डिजिट का नंबर होना चाहिए, उनली 3 है, तो यहां पे 0 लगाएंगे, और लास्ट में 3 लिखेंगे, तो आपने कोई भी 6 डिजिट नंबर लिख देना है, ठीक है, कोई भी नंबर लिख लीजिए, फॉर एग्जैंपल, यही वाला नंबर ले लेते हैं, यह नंबर आप यहां लिख दो, और उसकी प्लेस देनी है, प्लेस क्या बन जाएगी, यह प्लेस आपने देनी है, ठीक है, इजी क्वेशन है, कोई भी डिजिट ले लो, उसके अपर प्लेस लिख दो बस, क्लियर, अगला देखते हैं, क्वेशन नंबर फाइफ, राइट आउन दा ग्रेटेस नंबर और फाइफ डिजिट अन दा स्मॉलेस नंबर शिक्स डिजिट, अब मैंने आपको क्या बताया था, वेरी फर्स्ट मैंने आपको वीडियो में अभी बताया था, कि जो ग्रेटे लगाएंगे तो 0s की आएंगी, 5 आएंगी, including 1, टोटल तो 6 डिजिट है, लेकिन आप 6 0s नहीं लिख सकते, जो पहला डिजिट होगा, वो 1 होगा, उसके बाद आप 0s लगाएंगे, उसके बाद क्या करना है, how much is the difference between the two, उन दोनों का difference क्या है, यानि कि आपने subtract करना है, ड इस question को देखिए, मैं notebook में करके दिखाती हूं, किस तरा से question को हम करेंगे, so in the notebook, यहाँ पे एक तो मैं ले रही हूं, greatest, greatest number लिख रही हूं, 5 डिजिट, so this is 999 and this is 99, ठीक है, और smallest number ले ले लेती हूं, 6 डिजिट है, तो 1, 2, 3, 4, 5, और यह 6, ठीक है, जो 6 होगा, वो आपका 1 से represent होगा, क्योंकि starting हमने 1 से करनी है, clear, अब इन दोनों का difference बताना है, आपको यही पूछा है, how much is the difference between the two, between the two, इन दोनों का जो difference है, बीच का जो difference है, वो क्या होगा, यानि कि subtract करना है, अब इटे 6 डिजिट नमबर बढ़ा होता है, या फिर 5 डिजिट नमबर बढ़ा हो तो इसको smallest वाले को उपर रखेंगे, आपने यह नहीं सोचना कि smallest वाला छोटा है तो इसको हम नीचे रखेंगे, नहीं, आपने number of digits काउंट करनी है, clear, यह लैक प्लेस का बिटे और यह 10,000 प्लेस का है, 10,000 और लैक में कौन बढ़ा होता है, लैक बढ़ा होता है, clear, तो इ subtract करेंगे, और जो subtract करके आएगा, वो आप यहां पे लिखेंगे, यह मैं आपके लिए छोड़ती हूँ, ठीक है, question समझ में आगे आपको, किस तरह से करना है, एक के बाद एक carry आपने देना है, you can easily do this question, now move to the next, यह चीज़ मैं आपको अभी clear कर चुकी हूँ, place value chart, place value chart क्या ह होता है, किसी भी digit को उसकी place देना, जैसे अभी-अभी मैं, starting से ही मैं आपको बता रही हूँ कि हर एक digit को आपने क्या करना है, place देनी है उपर, तो यह आपका place value chart है, directly हम worksheet पे आ जाते हैं, worksheet 3, question आपको क्या given है, given below are some numerals, draw a neat place value chart and enter these numbers या numerals in it, आपने क्या करना है, आपने एक neat place value chart बनाना है, यानि कि उपर आपने places लिखनी है, और places लिखने के बाद, इन digits को आपने उनके नीचे लिख देना है, यह जो number है न, तो once place के नीचे, first वाले digit आएगी, tense place के नीचे, second digit, hundred place पे third digit, likewise आपको complete करना है, clear, तो एक question मैं करके दिखाती हूँ किस तर आ a part, I am taking the a part, a part में आपको given है, 8, 4, 6, 2, 1, तो आपको क्या गरना है, place value chart बनाने, बस उपर आप places लिख दीजिए, this is once, tens, hundred, thousand, ten thousand, यह आपका place value chart है, अगर इसको और अच्छा बनाना है, attractive बनाना है, तो आप क्या करेंगे, इसको box में ले लेंगे, ठीक है, box में लेके, इस तरह से आप यह बीच में line लगा देंगे, अगर आप इसको अच्छा सा बनाना चाहते हैं, जिस तरह से आपकी, यह book में given है, यह box given है न पिटे, यह box given है, देखो, ऐसी बना हुए, यह बीच में line से separate कर है, तो इसी तरह से आप draw कर सकते हैं, ठीक ह तो एक हम और example ले लेते हैं, C part ले रही हूं में इसका, I am taking the C part, 8, 2, 8, 3, तो बारा लिख लेते हैं, यहां पर, 8, 3, 2, 4, 0, 1, इसकी हमने क्या देनी है, place देनी है, so I will write here, once, tens, hundred, thousand, ten thousand, and this is lack, ठीक है, तो अब आपका place value chart ready है, आपने क्या करने है, इसको box में कर देने, और जो भी आप box लगाएंगे, बैटे, scale use करने, ठीक है, use scale, while making this box, like this, ठीक है, तो यह आपका place value chart बन गया, हर एक question में आपने ऐसी करने है, बैटे, clear students, तो इसमें एक ही question है, worksheet 3 में, till here we had revised our unit 1, okay,